चलो देखते हैं कौन जल्दी पीता है।
कोई जरूरी नहीं है, आप ही पी लो, हम मजे लेकर के पियेंगे, वैसे ही आप जल्दी पी लोगे।
<laughs> नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? जी स्वागत करते हैं हम आपका नए ब्लॉग में। इस नए ब्लॉग की शुरुआत करने से पहले कहना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, ये रही हमारी इंस्टाग्राम की आईडी, आप वहां पर फॉलो कर लीजिए। वहां हम डेली लाइव आते हैं और आप सबसे ढेरों बात करते हैं। तो जी शुरुआत करते हैं इस नए ब्लॉग की।
जी आज सबसे पहले हम जग गए थे क्योंकि घर में बहुत ज़्यादा काम था, तो हम सोचे सबसे पहले पूजा का बर्तन ही निपटा लेते हैं क्योंकि पूजा का बर्तन धोने में थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है। तो हम सोचे पूजा का बर्तन हो जाएगा और सारा जो काम है वो भी देख लेंगे। वैसे हम बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं माँ को। यदि माँ रहती थी तो घर का हेल्प भी हो जाता था और मज़ा भी आता था, घर में लगता था कि हाँ फैमिली है साथ में।
जी हम हो गए हैं नहा के तैयार। नहाए हुए लग रहे हैं, बिना चश्मा के लग रहा होगा चेहरा एकदम भकवाया हुआ है। <laughs> इसके बाद अब चलते हैं पूजा करने। तो देखते हैं jiya सारी तैयारी कर चुकी है कि नहीं पूजा की। ये देखिए jiya को,
सारी तैयारी नहीं हुई, आपके लिए भी कुछ बचा हुआ है, तो आप जल्दी से आ जाओ पूजा की थाली।
हमें क्या करना है इसमें? पूजा की थाली हमें सजाना है। कहाँ है सारा सामान? ओ तेरी, गुफा में रखी है, गुफा से निकालेंगे हम। फिर जी हम दोनों मिलकर पूजा की तैयारी में लग गए। और यह जो नवरात्रि है, यह हमारी पहली नवरात्रि है जिसमें हम लोग साथ हैं। यह पिछले ब्लॉग में भी बताया था।
और ये टाइम कैसे बीत गया नवरात्रि का पता भी नहीं चला ना।
बिल्कुल जी। और यह जो दिन है हम लोग बहुत मिस करेंगे, क्योंकि इस नवरात्रि के टाइम नहीं कहते हैं, पूरी श्रद्धा से दोनों पति पत्नी मिलकर खूब पूजा किए, जितना पूजा की तैयारी कर सकते थे सब कुछ किया हम। और उम्मीद करते हैं माता रानी हमें ऐसे ही सेवा का मौका देती रहेगी। श्री नारायण अंग समाहि, क्षीर सिंधु में करत विलासा, दया सिंधु दीजय मनासा, हिंगलाज में तुम्ही भवानी, मही अमित ना जाय बखानी, करो कृपा जगदम्ब भवानी। जी हमारा हो गया है पूजा और अब चल रहे हैं हम अपने काम पर बैठेंगे और जी अपना खाना बनाने जा रही है। फिर जी पूजा करने के बाद हम लोग खाना खा करके निकल लिए मार्केट की तरफ। और जैसे ही मार्केट की तरफ निकल रहे थे, रास्ते में ही देखिए क्या हुआ।
देखिए भाई साहब <laughs> अभी क्या हुआ आपने देखा होगा, हम तो हॉर्न मार के चल ही रहे थे, भाई साहब एकदम धुन में आए जा रहे थे। कोई बात नहीं, हो जाता है कभी कभी।
हम लोग मार्केट इसलिए इतनी जल्दी निकले क्योंकि हमें अष्टमी की कुछ खरीदारी करनी थी। हमें लगा कि कल जगाया जाएगा, लेकिन माँ फ़ोन करके बोली कि आज ही जगाना होगा, तो दोपहर का टाइम हो चुका था, तो हम लोग जल्दी जल्दी मार्केट की तरफ निकले। और यहाँ पे हम चूड़ी खरीद रहे हैं, और चूड़ी पता है हम फर्स्ट टाइम खरीद रहे हैं, इसके पहले हम कभी नहीं खरीदे थे अपने लिए चूड़ी। माँ खरीद के भेज देती थी, नहीं तो मम्मी भेज देती थी। तो हमें खुद का साइज़ भी नहीं पता है कि हमें चूड़ी का कौन सा साइज़ आता है। तो फ़ोन करके मम्मी से पूछे तो मम्मी बताई कि तुम्हारा ये साइज़ है। फिर हम चूड़ी सिंदूर और तो कुछ ज़्यादा खरीदे नहीं।
जी इसे तो कोई चूड़ी पसंद आ ही नहीं रहा था बेचारे भाई साहब, इसको दिखाई जा रहे हैं, दिखाई जा रहे हैं, हम आस लगाए हुए हैं कब इसको कोई चूड़ी पसंद आए।
ये अच्छा लग रहा है, लेकिन आप बहुत ज्यादा दाम बता रहे हैं।
और हम यहाँ से निकले तो जी हम फिर राहत की सांस लिए।
लास्ट में पसंद आ ही गया।
कितना बोले भैया?
490।
A few moments later.
हाँ एक दे दीजिए। अभी हम लोग मार्केट आए हुए थे तो jiya की कुछ खरीदारी हो गई है और खरीदारी के बीच ही नारियल पानी का यहाँ आनंद ले रहे हैं हम लोग।
अभी तो आप कुछ मार्केट में पी नहीं सकते, नहीं खा सकते, इस वजह से।
बिल्कुल सबसे सेफ यही है <laughs> और मज़ा भी आता है पीने में। चलो देखते हैं कौन जल्दी पीता है।
कोई जरूरत नहीं है, आप ही पी लो, हम मजे लेकर के पियेंगे। वैसे ही आप जल्दी पी लोगे।
<laughs>
पतिदेव और डैडी का कल फास्ट रहेगा, इस वजह से सोचे थोड़ा फल भी ले लेते
दे दीजिए।
कितना हुआ आपका?
मेरा हो गया 140।
हैं। और फल लेने के बाद थोड़ा सब्जी भी लेने लगे। सब्जी इतनी ज़्यादा महंगी थी, लेकिन सोचे कोई बात नहीं, ले ही लेते हैं, क्योंकि सब्जी भी ख़त्म हो चुका था हमारा घर में। तो जब सब्जी ले रहे थे ना तो हमारी एक सब्सक्राइबर मिल गई, और जब सब्सक्राइबर मिलते हैं ना तो खुशी ना मतलब थोड़ा अलग वाली खुशी आ जाती है कि ये जानकर कि हमारे भी शहर से भी हमारे सब्सक्राइबर हैं,
कैसा लग रहा है झोला ढोने में?
बहुत भारी है।
<laughs>
चलो अब।
यहाँ पर जो है jiya शाम की आरती की तैयारी कर रही है और ये सब जो सारा काम है लगभग jiya ही करती है।
क्योंकि आपसे होता ही नहीं है ना।
हाँ जी, होता यह है कि जब भी मुझे कहती है कि आग जलाओ तो हम आग जलाने की जगह और आग बुझा ही देते हैं।
हाँ, फिर जी हम पतिदेव और डैडी मिलकर शाम की आरती की तैयारी कर लिए और आरती जब हमारी हो गई तो हम लोग निकल लिए मंदिर की तरफ। और आजकल इतना जल्दी टाइम ख़त्म हो जाता है ना, सोचते हैं ये करेंगे लेकिन तब तक में शाम हो जाती है, रात हो जाती है और काम मेरा धरा का धरा रह जाता है।
बिल्कुल जी, आजकल थोड़ा दिन छोटा हो रहा है ना। jiya की पूजा अर्चना हो गई और हम लोग जा रहे हैं एक और मंदिर। यहाँ पर जो गोल गप्पे और वो चाट वो सब का जो ठेला देख रहे हैं <laughs> तो मन नहीं कर रहा है, हमें बहुत मन कर रहा है।
बहुत बढ़िया, हमें तो मन नहीं कर रहा है। सेल्फी लेना
इंतजार कर रहे हैं दसवीं का,
साफ नहीं आ रहा।
इसे ले लेते हैं जी। हमारी बात रह गई थी अधूरी जी। हमारी YouTube से एक सदस्य मिल गए थे यहाँ पर, तो उनके साथ थोड़ी बहुत बातचीत हुई और अब हम लोग चलते हैं। और चलने से पहले अच्छा ये बात मैं भूल गया बोलने, बहुत मन कर रहा है जी खाने का। <laughs> जल्दी से इंतजार कर रहे हैं दसवीं आए तो जितना यहाँ पर है नौवीं को भी खा सकते हैं।
नवमी को भी खा सकते हैं ना,
तो जी जल्दी से इंतजार है वो सब खाने का वहाँ पर, बड़ा बहुत मन है जी।
ऐसे पुजारी हैं, देख के मन ललच जाता है।
हाँ क्या आप पूजा करते हैं ही, लेकिन अब पेट भी है तो साथ में। <laughs> जी हम लोग आए हुए हैं कटिहार के पंचदेव मंदिर और यहाँ तो देख रहे हैं अच्छा खासा सजा हुआ है पूरा मंदिर, बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ। पिछले एक हफ्ते से हम लोग लगातार आ रहे हैं इस मंदिर में पूजा करने, और जो शुरुआती के दिनों में देखे थे कोई भी हलचल नहीं लग रही थी मंदिर में और किसी तरह का कुछ भी लग ही नहीं रहा था कि दुर्गा पूजा का इस बार माहौल है। लेकिन जब आज आए हम लोग तो यहाँ पर जो सजावट देखे और यहाँ जो थोड़ा हलचल देखे तो बड़ा अच्छा लगा कि थोड़ा सा दुर्गा पूजा का फीलिंग आया यहाँ पर।
जी फिर हम लोग आ गए मंदिर से घर, और घर आकर के भी हमें पूजा करना था क्योंकि जगरना था तो सब जगह जगाना था। हमें नई चूड़ी भी पहननी थी, सारा जगह जगा करके फिर नई चूड़ी पहने, पतिदेव को प्रणाम किए और डैडी को भी प्रणाम किए। और माता रानी से बस यही दुआ करते हैं, ऐसे ही जगाए रखना, हमारी पूरी फैमिली को अपनी दया बनाए रखना।